नमस्कार आप सुभी लोगों को आज मैं नए वीडियो से रवे काका की बौचार आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूँ बौचार चालू होने से पहले अगर आप मेरे यूटूब चैनल में नए हैं तो कृपिया मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें लाइक करें कमेंट करें और जितना हो सकें मेरा सपोर्ट करें मेरे चैनल को सेयर करें और सब्सक्राइब करावें तो आईए बौचार में प्रिवेश करते हैं हम कहा बड़ा ध्वाखा हुईगा हम गयन याक दिन लखनुवे कच संजोग आईस परीगा पहले ही पहल हम शहरू दीख सो कहूं कहूं ध्वाखा होईगा जब गयन 29 ध्याखा है हम जहां कक्कु भारी रहे भीर दुई तोला चार रुपईया कै हम बेसहा सोने के जन्जीर लख भाई घरे तिने गल गल बहू मिलू चार दिननमा रंग बदला उन कहा कि पीतर लाई आओ हम कहा बड़ा ध्वाखा होईगा देखिये लखनौं के बारे में एक गाउं और एक सहर किस तरह रमे काकाजी लिखते हैं मौँजन का कीने सफा चट मौँपाउडर आओ सिरकेस बड़े और ताहमत पहिरे अंडी ओड़ें बाबुजी याके रहे खड़े हम कहा मेम साहब सलाम उई बोले चुपबे डाइम फूल मैं मेम नहीं हूं साहब हूं हम कहा फिरो धोखा होईगा हम गयन अमीनाबाद जब कुछ कपड़ा ले बजा जा मा और वहिया अमीनाबाद तो मसूर है हर चीज वहां मिलती है तो रमई काका जी क्या कहते हैं क्या लिखते हैं हम गयन अमीनाबाद जब कुछ कपड़ा ले बजा जा मा माटी के सुधर महरिया असी जहां खड़ी रहे दरवा जा मा समझा दुकान के यह मलकिनी सो भाव ताव पूँच लागिन या के बोले यह मूरती है हम कहा बड़ा ध्वाखा होईगा और उसके बाद धस गयन दुकाने दीख जहां मिहराव या के रही खड़ी मुह पौडर पोते उजर उजर और पहिरे सारी सुघर बड़ी हम जाना मूरत माटी कै सो सारी पर जब हांथ धरा उई जजकी भुकुरी खवखाए उठी हम कहा फिरो ध्वाखा होईगा हम कहा फिरो ध्वाखा होईगा